नमस्कार, गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा YouTube channel Learning Day और मैं हूं आपके साथ आपका अपना दोस्त सौरभ ओझा। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं polytechnic 1st Semester के साथियों के लिए मैथ के अति महत्वपूर्ण पाँच प्रश्नों के बारे में, टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपके आपसे बात करने वाले हैं, आपको क्वेश्चन सॉल्व करके बताने वाले हैं और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न आपको होमवर्क के रूप में देने वाले हैं। तो दोस्तों आपका स्वागत है पुनः आपके अपने पसंदीदा परिवार LEARNING DAY पर। साथियों अब हम वीडियो में आगे बढ़ें उसके पहले मैं आपके साथ एक इन्फॉर्मेशन ये शेयर करना चाहता हूं कि सेमेस्टर के पाँच दिन पहले आपको तैयारी कैसे करनी है। ये वीडियो आप चैनल के वीडियो वाले सेक्शन में जाकर के देख सकते हैं। चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें, क्योंकि LEARNING DAY पर मिलती है कंप्लीट तैयारी बिल्कुल फ्री में। आप टेलीग्राम और WhatsApp Group को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों हम पांच टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं। इसमें से सबसे पहला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर है, अगर ये क्वेश्चन आएगा तो आपके एग्जाम में पाँच नंबर में ये क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा, root three plus root two I upon root three minus root two I का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा। गुणात्मक, गुणात्मक प्रतिलोम और योगात्मक प्रतिलोम दो तरीके के प्रतिलोम आपके syllabus में हैं और दोनों जगह से क्वेश्चन बनते हैं। गुणात्मक प्रतिलोम का जो टॉप लेवल का क्वेश्चन जो पाँच नंबर का बन सकता है बिल्कुल ऐसे ही बनेगा। आपको एक नंबर दे दिया जाएगा और कहेगा कि इसका आप गुणात्मक प्रतिलोम बताइए। अगर ऐसा कहीं भी क्वेश्चन मिलता है तो कुछ भी नहीं करना आप दोस्त, इसके जो अन-, इसके जो नीचे की तरफ है, जो हर में है, उसके अपोजिट साइन से आप ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देना। जैसे root three plus root two I upon root three minus root two I है इसके क्वेश्चन में। अब यहाँ पर करना क्या है आपको, अन-, इसके नीचे क्या है, root three minus root two I के अपोजिट साइन मतलब root three plus root two I से आपको ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देना है, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बस इसी को सॉल्व करने के बाद जो आपको आंसर मिल जाए वही करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों मैं इसको सॉल्व करके बताऊंगा, उसके साथ ही साथ मैं आपको बताऊं कि LEARNING DAY पर डेली शाम को छह बजे और नौ बजे बहुत अच्छी सी क्लास आपको मिलती है। दस से बारह मिनट की क्लास आपको ये सक्सेस दिला सकती है, आपको पास करवा सकती है। आप किसी और चैनल के पेड बैच से जितना नहीं पढ़ते उससे कहीं अच्छे ज़्यादा कंटेंट क्वालिटी आपको LEARNING DAY पर यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में मिलती है। तो आप चैनल को सपोर्ट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। अब दोस्तों सेम चीज़ मैंने यहाँ पर लिख दिया है जो मैंने अभी आपको लिख करके दिखाया था। अब यहाँ पर आगे आपको क्या करना है, आप ऊपर देखेंगे तो दोनों ब्रैकेट में बिल्कुल सेम चीज़ें मिल रही हैं। तो ये क्या बन जाएगा, root three plus root two I का होल स्क्वायर। नीचे आपको क्या मिल जाएगा, एक ब्रैकेट में ए माइनस बी और दूसरे ब्रैकेट में आपको क्या मिल जाएगा, ए प्लस बी। तो एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, दूसरे ब्रैकेट में ए प्लस बी, सूत्र किसका बन जाता है, A square minus B square का। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ए की वैल्यू रूट थ्री है तो रूट थ्री का स्क्वायर हमने यहाँ पर कर दिया, आपको इस लाइन में देखना है।
रूट टू आई है तो इसका हमने स्क्वायर कर दिया माइनस रूट टू आई। अब ऊपर आपको यहाँ पर आपको फोकस करना है, इसका जब हम यहाँ पर ए प्लस बी के होल स्क्वायर का सूत्र लगाएंगे आपका बन जाएगा ए स्क्वायर, रूट थ्री का आप स्क्वायर करोगे आपको थ्री मिल जाएगा, रूट टू आई का आप स्क्वायर करोगे टू आई स्क्वायर आपको मिल जाएगा, और फिर टू ए बी होता है two into root three into root two i करोगे तो आप तीन दूनी छः, टू रूट सिक्स आई हो जाएगा, और नीचे आपका तीन का स्क्वायर तीन, और रूट टू आई का स्क्वायर आप करोगे तो टू आई स्क्वायर आपको मिल जाएगा। जो नया प्रोडक्ट हमें मिल गया कुछ इस प्रकार से मिल गया। अब यहाँ पर आपको वैल्यू रख देनी है, हमें पता है जो इमेजिनरी नंबर आई होता है उसका स्क्वायर की जो वैल्यू होती है वो माइनस वन होती है। आपको इस टू के साथ आई स्क्वायर दिख रहा तो टू इंटू आप माइनस वन कर दो, और नीचे भी आपको टू के साथ आई स्क्वायर दिख रहा तो यहाँ पर भी आप आई के प्लेस पर माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो, आपका जो नया प्रोडक्ट बन करके आ जाएगा ये हो जाएगा three minus two plus two root six i upon three plus two. Three plus two कैसे होगा, यहाँ पर three minus two into i के प्लेस पर माइनस वन कर दोगे तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री प्लस टू आपका नीचे मिल जाएगा। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो तीन में से दो आप घटाओगे एक आपको मिलेगा, प्लस दो रूट सिक्स आई आपको हो जाएगा, और नीचे तीन और दो पाँच, यही हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। और यही आपको क्वेश्चन बिल्कुल सेम क्वेश्चन आपको पाँच नंबर आपके एग्जाम में polytechnic 1st semester में आपको दिलाने वाला है। अगर मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बात करूं तो अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आपके लिए आएगा, आपको एक कोई भी नंबर दे देगा। दोस्तों अगर ये क्वेश्चन आएगा तो ये आपको तीन नंबर में ये क्वेश्चन मिलने वाला है। कोई भी आपको एक नंबर दे देगा, जैसे आपको ए दे सकता है, बी दे सकता है, एक्स दे सकता है, जेड दे सकता है, और इसके मॉड की वैल्यू आपसे पूछेगा। जैसे इस क्वेश्चन में अगर आप देखो तो ए इज इक्वल टू आपको मिल रहा है थ्री आई प्लस फोर। कहीं पर भी ऐसा कोई भी नंबर मिलता है तो इसके दो खंड होते हैं। पहला खंड आपका होता है काल्पनिक, या आप कह सकते हैं इमेजनरी। इमेजनरी उसको बोलेंगे जिसके साथ आपका आई वाला कॉन्सेप्ट जुड़ा हो, और जिसके साथ आई वाला कॉन्सेप्ट ना जुड़ा हो उसको हम बोलेंगे वास्तविक संख्या। यहाँ पर इमेजनरी, इमेजनरी नंबर या काल्पनिक संख्या क्या हो जाएगी तीन, और वास्तविक संख्या क्या हो जाएगी चार। कहीं पर भी ऐसा क्वेश्चन मिलता है तो सबसे पहले आपको उसमें काल्पनिक संख्या और वास्तविक संख्या ज्ञात करनी है। काल्पनिक संख्या जिसके साथ आई लग रहा हो और वास्तविक संख्या जिसके खा-, जो अकेला हो जिसके साथ आई न लगा हो। तो यहाँ पर काल्पनिक संख्या तीन हो जाएगी और वास्तविक संख्या चार हो जाएगी, और इसका जो वैल्यू निकलता है वो निकलता है रूट के अंदर काल्पनिक संख्या का स्क्वायर प्लस वास्तविक संख्या का स्क्वायर। अब यहाँ पर काल्पनिक संख्या आपको मिल रही है तीन, तीन का आप कर दो स्क्वायर प्लस वास्तविक संख्या क्या है चार, चार का कर दो आप स्क्वायर, पूरे के ऊपर लगा दो रूट। अब इसको जब आप सॉल्व करोगे तो तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह और नौ रूट के अंदर आपको मिल जाएगा पच्चीस। जब आप रूट हटाओगे तो आपको मिल जाएगा प्लस माइनस पाँच, और यही हो जाएगा मॉड ए की वैल्यू आपको मिल जाएगी प्लस और माइनस फाइव। ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल छोटा सा आसान सा क्वेश्चन आपको दिला सकता है। तीन नंबर बिल्कुल तीन लाइन में आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो।
इस क्वेश्चन का प्रारूप बदल सकता है, आपको ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से भी दे सकता है, plus four upon three i minus four. तो सबसे पहले आपको इसको A I, A I plus B के फॉर्मेट में तोड़ना होगा। जब आप इसको ए आई प्लस बी के फॉर्मेट में तोड़ेंगे तब यहाँ से आपको काल्पनिक संख्या मिल जाएगी जो आई के साथ होगी, और वास्तविक संख्या आपको मिल जाएगी जो बिना आई के होगी। जैसे वास्तविक संख्या बी मिल जाएगी और काल्पनिक संख्या ए मिल जाएगी। फिर दोनों का आपको स्क्वायर करके रूट निकाल लेना है, आपका यह क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तीन नंबर आपको ये क्वेश्चन दिला देगा। इस क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये पीडीएफ भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। बिल्कुल तीन लाइन में आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों हमेशा इसके साथ आप mod A is equal to five लिख सकते हो और यही आपको हो जाएगा करेक्ट आंसर। वास्तविक संख्या का स्क्वायर प्लस काल्पनिक संख्या का स्क्वायर, वास्तविक संख्या चार और काल्पनिक संख्या तीन, दोनों का स्क्वायर आपको कर दोगे, आप ऐड कर दोगे पच्चीस आ जाएगा रूट के अंदर, हटा दोगे आप पाँच मिल जाएगा और तीन नंबर आपको मिल जाएंगे बहुत आसान तरीके से। अब अगले दो क्वेश्चनों के बारे में मैं बात करूं तो ये दोनों क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण हैं, इसको आपको सॉल्व कर लेना है। अगर y is equal to e की power three x into sine square three x है तो आपको इसका d y by d x मतलब प्रथम अवकल गुणांक निकालना है, फिर आपको इसका द्वितीय अवकल गुणांक d square y upon d x निकालना है, डी एक्स स्क्वायर यहाँ पर होगा। अगला जो क्वेश्चन कह रहा, कह रहा यदि vector A is equal to one i plus two j plus three k and vector B is equal to two i minus one j minus one k है तो आपको vector A cross vector B और vector A dot vector B आपको ज्ञात करना है। अगर दोस्तों ये क्वेश्चन आएगा तो ये पाँच नंबर में आएगा और ऊपर वाला क्वेश्चन भी आपको पाँच नंबर में आएगा। ये दोनों क्वेश्चन पाँच पाँच नंबर में आ सकते हैं आपके एग्जाम में। अगर ये क्वेश्चन नहीं आएंगे तो इस पर बेस्ड क्वेश्चन जरूर से जरूर आपको आपके एग्जाम में मिलेगा। अब हम एक क्वेश्चन देख लेते हैं इसी टाइप का। अगर दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बिल्कुल इस प्रकार से मिल जाए जैसा मैंने आपको एक होमवर्क का क्वेश्चन दिया है, तो इसमें कह रहा e की पावर x साइन x का अवकल गुणांक आपको ज्ञात करना है। सबसे पहले मान लेना है कि y is equal to e की पावर x साइन x। अगर आपको समझ आ रहा हो तो कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। डेली शाम को छः बजे और डेली शाम को नौ बजे आपको बहुत अच्छी सी वीडियो मिलती है, बिल्कुल फ्री में कंप्लीट तैयारी करवाई जाती है। LEARNING DAY पर आप बहुत धुआंधार तरीके से तैयारी कर सकते हैं हमारे साथ जुड़ करके। और 2024 एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी भी करवाई जा रही है डेली शाम को सात बजे लाइव क्लास पर बिल्कुल फ्री में। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर d y by d x आपको ज्ञात करना है। तो कहीं पर भी अगर दो टर्म आपके मल्टीप्लाई में हो तो उनका जो d y by d x होता है या अवकल गुणांक होता है वो होता है प्रथम फलन इंटू द्वितीय फलन का अवकल गुणांक। हमने इसको मान लिया प्रथम फलन, इसको मान लिया हमने द्वितीय फलन। क्या होता है, प्रथम फलन इंटू द्वितीय फलन का अवकल गुणांक प्लस द्वितीय फलन इंटू आपका हो जाता है प्रथम फलन का अवकल गुणांक। अब मैं इसको अगर बिल्कुल अच्छे तरीके से लिखना चाहूँ तो आपका हो जाएगा प्रथम फलन, यहाँ पर हमने क्या मान रखा है, ई एक्स को मान रखा है, तो ई एक्स हो जाएगा इंटू डी by d x होगा किसका, साइन एक्स का अवकलन होगा, प्लस द्वितीय फलन, द्वितीय फलन के रूप में साइन एक्स है इंटू, अब यहाँ पर अवकल आपको करना पड़ेगा ई एक्स का। इसी को आपको सॉल्व कर लेना है, आपको इसका प्रथम आपको अवकल गुणांक मिल जाएगा। फिर जैसे क्वेश्चन में मैंने कहा था कि आपको इसका द्वितीय अवकल गुणांक ज्ञात करना है, मतलब d square y upon d x square ज्ञात करना है, तो जो वैल्यू आती है, जो आंसर आता है, उसको आपको फिर से अवकलित कर देना है। कैसे, इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे समझो, इसका सोल्यूशन मैं आपको आगे करवा रहा हूँ। जैसे यहाँ पर, यहाँ तक तो मैंने आपको बताया कि y is equal to e की पावर x साइन एक्स है, तो हमें d y by d x ज्ञात करना है। अब मैंने बिल्कुल सेम चीज़ कर दिया जो मैंने आपको बताया था। मैंने ई एक्स को मान लिया प्रथम फलन, इसको मान लिया द्वितीय फलन। प्रथम फलन इंटू द्वितीय फलन का अवकल गुणांक प्लस द्वितीय फलन इंटू प्रथम फलन का अवकल गुणांक। हमें पता है साइन एक्स का जो अवकलन होता है कॉस एक्स होता है और ई एक्स का जो अवकलन होता है सिंपली ई एक्स ही होता है। हम जब साइन एक्स का अवकलन करेंगे, ई एक्स के प्लेस पर ई एक्स ही रहेगा, साइन एक्स का अवकलन आपका हो जाएगा cos x plus sine x और फिर ई एक्स का अवकलन आपका हो जाएगा ई एक्स। अब हमें मिल गया e x cos x plus e x sine x. यहाँ से हम ई एक्स बाहर ले सकते हैं, हमें मिल जाएगा साइन एक्स प्लस का कॉस एक्स और यही हो जाएगा हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। जैसे मैंने आपको एक होमवर्क क्वेश्चन दिया है, उसमें आपसे पूछ क्या रहा था, उसमें आपसे पूछा है d square y upon d x square. आप इसको कैसे ज्ञात करेंगे? आपको ये जो वैल्यू मिली है d y by d x की वैल्यू ये मिल गई। अब आपको फिर से इसका अवकलन कर देना है। जब आप इसका फिर से अवकलन करने जाएंगे तो यहाँ पर समझना इसका दो पदों में होगा, इसको मान लो प्रथम पद, इसको द्वितीय पद, इसको प्रथम पद, इसको द्वितीय पद। D square y upon d x square आप ज्ञात करोगे तो पहले वाले को मैं लिख देता हूँ इस कलर से, आप समझना प्रथम फलन इंटू द्वितीय फलन का अवकल गुणांक आपका हो जाएगा यहाँ पर कॉस एक्स प्लस द्वितीय फलन, द्वितीय फलन के रूप में कॉस एक्स है इंटू प्रथम फलन का अवकल गुणांक। फिर जस्ट सेम कॉन्सेप्ट आपको इसके लिए भी लगाना है। इसका आपने अवकलन ऑलरेडी कर रखा है तो इसके अवकलन में फिर से आपको यही मिल जाएगा, लेकिन फिर आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा प्रथम फलन इंटू द्वितीय फलन का अवकल गुणांक प्लस आपका द्वितीय फलन साइन एक्स इंटू आपका प्रथम फलन का अवकल गुणांक, और इसी को आपको सॉल्व कर लेना है, आपको आंसर मिल जाएगा इसके द्वितीय अवकल का। ठीक है, तो इस तरीके से आप बहुत आसान तरीके से ऐसे प्रश्न कहीं भी आ जाएं, आपको कैसे भी आ जाएं, कितनी भी बार आपको अवकलित करने को कहा जाए, आप कर सकते हैं। बस आपको बेसिक चीज़ें जैसे d y by d x e x, मतलब ई एक्स का अवकल जो होता है वो ई एक्स ही होता है, साइन का अवकल कॉस एक्स होता है और कॉस एक्स का जो अवकलन होता है वो माइनस का साइन एक्स होता है। तो ये बेसिक सूत्र अगर आपको पता है तो आप ऐसे प्रश्नों को बहुत आसान तरीके से साथियों सॉल्व कर सकते हैं। इन दोनों प्रश्नों को आपको सॉल्व कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, दो के दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं।
फिर हमारी आपकी मुलाकात ज़रूर होगी डेली शाम को छः बजे और डेली शाम को नौ बजे, और सारी की सारी न्यूज़ अपडेट, सारी चीज़ें आपको LEARNING DAY पर प्रोवाइड करवाई जाती हैं। बस आपको करना क्या है, चैनल को सपोर्ट करना है, क्योंकि चैनल आपको सारे का सारा चीज़, सारा का सारा कंटेंट बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर रहा है। तो चैनल आपसे इतना मांग सकता है, चैनल हम एक नहीं, हम एक परिवार हैं, और आप परिवार के सदस्य बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, शेयर अपने दोस्तों को ज़रूर करें। दीजिए अपने दोस्तों सौरभ ओझा को इजाज़त। चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब, अपनों, अपने दोस्तों को ज़रूर करें शेयर। और इस वीडियो को अगर अभी तक आपने नहीं दे-, देखा है तो ये वीडियो बहुत काम का है कि सेमेस्टर एग्जाम के पाँच दिन पहले आपको तैयारी कैसे करनी चाहिए, इस वीडियो को आप ज़रूर देखो। तो दोस्तों नमस्कार, टेक केयर, थैंक यू। आप अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करें। किसी प्रकार की कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी है तो टे-, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से आप टेलीग्राम, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर आप हमसे जुड़ के अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नमस्कार, थैंक यू।